कविता के अनेक रंगों को समर्पित है नई धारा रेडियो की प्रस्तुती प्रति दिन एक कविता कीजिए अपने हर दिन की शुरुवात एक कविता के साथ। आज सुनिये अमरिता प्रीतम की कविता, खाली जगह, सुनिये कविता मेरी यानि आर्थी की आवाज में। सिर्फ दो रजवारे थे, एक ने मुझे और उसे बेदखल किया था, और दूसरे को हम दोनों ने त्याग दिया था। नगन आकाश के नीचे, मैं कितनी ही देर तन के मेह में भीगती रही, वो कितनी ही देर तन के मेह में गलता रहा। फिर बरसों के मोह को एक जहर की तरह पी कर, उसने कांपते हाथों से मेरा हाथ पकड़ा। चल, शणों के सिर पर एक छट डाले। वो देख, परे सामने उधर, सच और जूट के बीच, कुछ खाली जगा है। आज की कविता को आप पॉड़कास्ट के शो नोट्स में पढ़ सकते हैं। आप जहां भी प्रती दिन एक कविता सुन रहे हैं, वहां अपने कॉमेंस शेर करना न भूले। अगर आप चाहते हैं कि नई धारा रेडियो की ये प्रस्तती हर सुबह आपके वाट्साप पर आजाए, तो हमें इस नंबर पर मेसेज भेजें। कल एक और कविता के साथ फिर मिलेंगे।